नमस्कार, आप देख रहे हैं jansatta.com। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन यानी कि ईवीएम में छेड़छाड़ और गड़बड़ी के आरोपों का सामना कर रहे चुनाव आयोग ने इसकी विश्वसनीयता साबित करने के लिए ओपन चैलेंज देने का फैसला किया है। सूत्रों के मुताबिक poll panel ने कहा कि वह ओपन चैलेंज के लिए जल्द ही एक तारीख तय करेंगे। 2009 में भी चुनाव आयोग ने सभी के लिए ओपन चैलेंज जारी किया था, जिसमें कहा गया था कि ईवीएम से छेड़छाड़ करके दिखाई जाए। कोई भी इसे साबित नहीं कर पाया था। उसके बाद से एक बार फिर ईवीएम को लेकर सवाल उठ रहे हैं। इसलिए सभी शक और संदेहों को दूर करने के लिए एक बार फिर से इस प्रक्रिया को दोहराया जाएगा। इस चैलेंज में राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों और लोगों को शामिल होने के लिए कहा जाएगा। सूत्रों के मुताबिक जिस भी व्यक्ति को इस पर संदेह है वह ओपन चैलेंज में शामिल हो सकता है। आपको बता दें कि 3 अप्रैल को दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kerjiwal ने चुनाव आयोग को चुनौती दी थी कि उन्हें 72 घंटे के लिए ईवीएम दी जाए, वे इसमें गड़बड़ी कर देंगे। इससे पहले kejriwal ने आरोप लगाया था कि ईवीएम की छेड़छाड़ की जा सकती है। उन्होंने पंजाब विधानसभा चुनावों में पार्टी की हार का ठीकरा भी ईवीएम पर ही फोड़ा था। बसपा सुप्रीमो मायावती ने भी ईवीएम की विश्वसनीयता पर सवाल उठाए थे। वहीं 1 अप्रैल को मध्य प्रदेश के भिंड में ट्रायल के दौरान वीवीपैट मशीन से 2 बटन दबाने पर भाजपा की पर्ची निकलने के बाद मामला और गंभीर हो गया। हालांकि चुनाव आयोग ने इन सभी आरोपों को खारिज किया और अब ओपन चैलेंज देने का फैसला किया है। अब तक के लिए इतना ही। देश और दुनिया के और अधिक खबरों के लिए देखते रहिए jansatta.com।